नमस्का चंद्रशेखर फिर से आपसे संभाशन करने के लिए उत्सुखूँ और यह भी हमारा भाव के शुंखला में अश्टम संभाशन है यह ऐसा करे के शुष्टम भाव के बारे में हम संभाशन कर रहें जो अश्टम संभाशन है क्योंकि शुरू में हमने जोतिश्य की स्ट्रकार से हम से देखते हैं तथा ग्रह हमारे गुद्धीbon करते हैं कर सकते हैं और उसके वज़े से क्या-क्या हमें फल प्रदान हो सकते हैं यह दो हमने पहले संभाशनों में देखा और बाद में यह छटा भाव है तो अश्टम संभाशन है नहीं से लिए तो यह शश्ट भाव जो है यह लगना से शश्ट भाव कि हम बात कर रहे हैं हमने इसके बारे में रुषीपारशन कहते है मातुलां तकषन का नाम मातुल एने मामा माता का ब्राथा अब हमें मालूम है कि रुधन से तूर्तिय भाव ये हमारे माता धिखाता है भाता में वहीनी भी आगए ये ये पुलना नहीं चाहि deja and are चतुर्दभावल मात रहें tin देख चुके हैं अब ये चतुर्दभाव से तुन्टिय भार क्या होगा तो ये मातों कि ब्राता होंगे, मातुल गहाजाता है मोसी इस से गता है और फिर इस यस में आप कि अपार देख सकते हैं जैसे हम उने उन्हें हैं एसे हम उन्हें अलग भाव साथ सपर्ण नियुक्सिते हैं भुड़ा अब और दो जो भी सगे संबन दिये उन्हें भी हम शर्ष्ट भाव से देख सकते हैं। हाला कि इसे मूल अतहा मातुल भाव कहा गया है, माता के जो भाई-बहन उनका भाव कहा गया है। और आतंक याने मृत्य को बोलते हैं, आतंक शंका नाम का मतलब कि मृत्य की शंका, जिसे हम रोग कहते हैं, रोग के परिणाम स्वरू रुपत्यों आ सकता है। सब्सक्राइब लिए पारचार्जी ने उसे स्पष्ट शब्दों में लोगस्थान कहते है का सब्सक्राइब हम रिपूस्थान कहते हैं, robence rhub mêmes नाम कहते हैं तो रोग भाब कह सकते हैं हम it हुश अर्थके शब्द का प्रयोग कर सकते हैं उसमें इसलिक पुल्ट इसलिए एक आतब करा सब्सक्राइब कोणаем को देखते हैं अमने जैसे देखा कि श्ष्प भाव बाद्धार य। ऊठते Самम के Saya यह भी हम ख्याल में रखे कि हमें शड़ रखते हैं तो इससे हमारे अलग-अलग जो हमारे वुट्टी में हमारे सोभाव है जो कम जादा प्रवृतिया है हम जिस तरह से बरताव करते हैं यह सब हम शट्रभाव से देखते हैं पर आगे क्या बोलते हैं मातुलांतकर्शंका नम शत्रु श्चहिव उरनाधिकान, शत्रु अमारे एनिमीज जिसे हम अंगरेजी में कहते हैं, हमारे शत्रु, शत्रु याने प्रतिसपरदी नहीं, इसे समझ लिजी, कई भार इसमें लोग गड़वड कर देते हैं, शत्रु और प्रतिसपरदी को यह समझते हैं प्रतिसपर्दी प्रतिसपर्दी को सबस्टम्धा की गई हैं जो हमें तत्व दिया गया उसे और जादा खोल के बताने का प्रयास करते रहता हूं यह मेरा सोभावी है और शायद इसलिए हम संभाशन कर रहे हैं और इसलिए आप भी मुझे बड़े प्रेम पूर्वक सुन रहे हैं व्रन रहे हैं तो सट्रुश्चाइव व्रण अधिकान व्रण का मतलब किसी भी प्रकार की चोट कुछ व्रण होना व्रण को मैने बोलने की ज़ुरत ने अंगलेजी में अलसरस भी कहते हैं उसे अलसरस कह सकते है किसी शस्तर के घाव से हुआ हूआ जो घाव है उसको भी हम या घाव होने के बाद में वो जब सुधरता है उस तिति को भी हम ब्रहन कहते हैं तो वह अलग अलग चिद्ण भी हो सकते हैं शत्रू श्ऴवा फ्रहन दिखाता हूं लेदेखा कि हमारे मामा या मतुल गराने के लोग रोग शत्रू व्रन यe व्रन भी रोग से आयोय व्रन होने की सुभाव नाजयाद है हाला कि ये चोट आने के वज़े से जो व्रन होते हैं वो भी मैं जहत solicit बैख सकते हैं और तो जैसा मैंकर प्रूस्टि को अब ही एक द्रुष्टी से प्रतिनिजेती होने कि उस्ष्ठ भाव के जो भी प्रकार है जो इसमें नौक गलती रहेगी यह अचानक होने वाला नहीं है कि खुद बखुद कुछ हो गया ऐसा नहीं जब इसके बहन होते हैं या इसके रोग होते हैं तो इसमें हमारा भी खुछ-टु योगदार रहता है प्रत्यक्षा प्रत् ऐसी पत्नी जिसके पत्नी की और एक पत्नी हो तो यह सपत्नी जो है इसे हम सौतेली मा करें सकते हैं वो भी शष्टभाव से देखी जाती है क्यों? क्योंकि जिस काल में यह लिखा गया था तो पिता की जो पत्नी रहती थी उसके बाद में जो पत्नी आती थी फैंने जातक की माता अपने स Covid को अपने छोटी बहेन के समान मानती थी जायद भाव बाव बदलना पड़ेने- ऊप boy कि समसर थी करे अब आज के दिनों में परंतू झाल कि नइस पूँद आक अप्निल्मरchn को तो जिस प्यार से समझता उस उस प्यार से तो हमारे उसके सवतेली मा के तरफ नहीं देखेगा, है ना, कुछ लोगों ने इसको सपत्नी और मातरम यह ऐसा अलग-अलग कर दिया है, कि यह जातक की दूसरी पत्निया ऐसा इर्थ में लिया है, पर ऐसा कुछ महसूस नहीं होता जो पाराशरती ने बोला है, वसको तरफ नहीं समझता है, क्योंकि मातरम यह ने माता शष्ट से नहीं देखते हैं, उसे चतुर्त से ही देखते हैं, इसे शष्ट भाव से देखना चाहिए, यहां भावात भावत तत्व का बहुत बड़ा हम प्रयोग कर सकते हैं, आगे श जातक का तो तुतिय वहाव का चतुर्त से जदी शष्ट होगा तो भाई का या भ्राताओं का भगिनियों का जो गुरुव है, उनका खुत का उनने खुत कमाके जो लिया हुआ हूआ है, वो भी हम चतुर्त से देख सकते हैं, अब इसे इसमें कुछ और है, जो जातक जात में कहा गया है, वो पुरते हैं, रोगारी व्यसनक्षतानी, यहां रोग स्पष्ट कहा गया है, आतंकशंका के जगे रोग ही कहा गया है, आचारे वैद्यनात, जैसा पीड़ी का फरक परते गया, लिखने का समय बदलते गया, तो लिखने की प्रथा भी या पध्धत कहते हैं, जो सही है, वो गलत नहीं है, व्यस्ट को लगा लेते हैं, जब भी हम बोलूगा, ऐसे समय तो यह मैं या आप नहीं, यह जो जातक है, जिसके राशी चक्र का हम विश्लेशन करना चाहते हैं, उसके शेष्ट भाव से उसके व्यसन दिखेंगे, व्यसन अच्छे इसमयन दिखेंगे, बूरे रहें व्यसन के आनेक अर्थ है, उसमें किसी चीज में लगा रहना उसको भी व्यसन काहते हैं, तो इसा जह जोशुरूएर नहीं है, कि वो व्यसन हरुरा ही होगा, क्योंकि आपको जोतीमीतों आपको म Similarly स्थान है, कि क्सी कहते हैं स्थान को, कि रहो वहाँ है जो समझ नहीं सकती, यह समझने की इच्छा भी एक प्रकार का व्यसन हो जाता है, क्योंकि आप उसी के पीछ रहते। तब ही बुच प्रक्षा प्राफ्त तो होगे और उसके प्रति अग्रेसर होते रहोगे तो मुक्षप्राफ्त होगे। तो कुपया समझ ले व्यसन यहने कोई भी चीज जो हमें करते रहने की इच्छा होती है सहसा क्योंकि वो रोगस्तान है वो रोग को भी धर्षाएगा व्यसन से आने वाले रोग भी हम शष्ट भाव से देख सकते हैं यही वाइदयनाथ जी का अर्थ होना चाहिए यह बता दो क्षता नी क्षता और और एक यह बात है कोई भी चोट वगेरे लगती है गहरी होती है क्योंकि यहां पर भी ध्यान नहीं दिया तो वह बढ़ते जाएगा नेदी गैंग्रिन के बारे में आप समझते होंगे जिनको शास्त्र मालूँ है यदि उसको काटा नहीं गया तो वह बढ़ते जाता है फिर आजया बोते हैं वसुधा पूत्र अरि चिंतयत तदुप्तम रोग करम अब यहां थोड़े से हट गया है वसुधा पूत्र यहने मंगल तो यह कहते हैं कि मंगल से भी इसी प्रकार से अरि यहने शत्रु वह शत्र को भी देखना शर्ष्ट भाव से वह फिर से कहां गया है वसुधा पूत्र यहने इस मंगल यह श्त्र भावों इन से क्या देखना तो रोग देखना, व्यसन देखना, शत्रु देखना, शत्र देखना और उससे उनको जो भी उनके साथ ग्रहों होंगे, उन पे जो प्रभाव होंगे, शस्ट और मंगल पे उस प्रकार का रोग उससे होगा, ऐसा भी कहना था दुखतम, इसका विचार करक कि यहां करते हुए यह इस लोक हमारे वह देनाची ने दिया है तो अब हमें यह सोचना है कि केवल यही होगा क्या नहीं जो यह कोर्ट केसे सोज़रे होती है आपका किसी से शत्रुत होने के बाद में आप अदालत में जाते हैं उसके खिलाब कोई मुकदमा दायर करते हैं वो भी हम शत्र भाव से देखते हैं यहां वो हमारा शत्रु होना, यहां शत्रु को कभी न भूला, यह शष्ठ भाव केवल इतना ही नहीं है, इसके अतिरिक्त भी कुछ है, यह शष्ठ भाव नौकरी का भी भाव है, यह मेहनत का भी भाव है, और जैसा हम जब भाव कारक तक पहुंचेंगे, या कारकों के बार आगे बढ़ाएंगे तो वहां हमें समझभायाएगा कि ये शेष्ट भाव से हम और भी कुछ चीजी देखते हैं ये प्रचंट मेहनत का भी भाव है इसे न भूले क्योंकि ये जो है ये बारवे भाव के बिल्कुल ठीक सामने आने वाला भाव है ये जब मैं ठीक सामने वाल कि वाल डाया केवल बारवा चाठ नहीं आएका तो पर नतुसर सब जहें नहीं आएगा तो इसलिए हम अमारे उत्तरव भारतिय पंदति की कुल्णली को देखेंगे तो सीधे सामने रहता है ये बारवा भाव है ऑस्पताल का है जिसके बारे में हम बारवी भाव के बारे म है divers है तो ने इस शक्ता बहुब और क्या दिखाता है यह कि आपको जो इनी वाला उसके धनका भ्याय भी बता सकता Toữa में शुबह ग्रहों का मुद्सें भी आपको रून मिल ने में आसानी होगे यह नहीं होगी यह भी अप सोच सकते तो यह जो संकल्पना आए इसके बारे में हम आगे किसी संबाशन में जादा बोलेंगे परन्तु यह हमें ख्याल में रशना है फिर यह पुत्र का धन भी यह श्ष्ठ भावी है क्योंकि वो हमारा धन दितिया भाव तो पुत्र का धन श्ष्ठ भाव इसे समझ लीजिए यह महत्व का है फिर यह श्ष्ठ भाव की खासियत एक और मा बता दू कि जब जातक पैदा होता है तो पहले चंद्र को देखना इसके बारे में आगे आएगा तो यह चंद्र छे, आठ या बारा में रहा उसके प्रकृती ठीक नहीं रहेगी जन्म के वक्त या उसके माता को तक्रीफ होगी कारक के बारे में जब हम जादा बोलेगे तब यह सब चीज़े आएगी अब यह शर्ष्ट भाव से रोग कैसे देखना है तो यहाँ पर जो जो ग्रह बैठे है जिन जिन ग्रहों का इस पर इस पर दुष्टी है इन सभी के सम्बंद में रोग हो सकते हैं किस से शर्ष्ट भाव से और यह बढ़ गया है तो आप बारव में पहुंचे होगे यह अस्पताल में पहुंच सकते हैं यह आपका वह होगा रोगों को ठीक करने के लिए वह होता है अब अदालत में जाते हैं तो वह होता है तो यह दोनों जैसा आपने देखा यह सब भाव ना एक दुसरे के क्या बहुत सकते हैं यूगल है एक दुरुष्टी से एक साथ दो और आठ तीन और नौ यह परस पर विरोधी भी है और यह जब अच्छे होते हैं तो एक दुसरी को मिलके कुछ बहुत अच्छा बनाते हैं चतुर्था और दशम घर पे आप बैठोगे तो आप काम नहीं करोगे और काम करोगे तो घर बैठने का सुख नहीं होगा पर यह जब दोनों बराबर प्रमाण में मिल जाते हैं तो आपको सुख भी होता है आप घर भी लेते हो घर में भी सुख में रहते हो और कार्यक्षेत्र में भी आपकी प्रगति होती है आपकी प्रशंसाबती है तुतिय भाव जो है यह प्राक्रम का भाव है और नवम भाव तो तुतिय भाव में कुरूर ग्रह होने के बाद में क्या होगा वो उनकी दुश्री धर्म भाव के जाएगी तो यह धर्मको थोड़ा बहुत तो गड़वर करेगा पर यह किये वगर इसकी प्रगति नहीं होगी तो यह कर दो धर्मके काम के लिए प्रयोग में लाए तो उस छहने काम के लुणारे करा से लिए हमारे किस प्रकार की शत्रूफे होगी देख सकते हैं शेष्टा भाव यह नोकरी का भी भाव है किसी के यहाँ सेवा करने का भाव भी शेष्टा भाव ही है क्योंकि जब नवब भाव पे जाएंगे तब हमें समझेगा कि हमारा जो अधिकारी है उसका दशाव स्थान यह शेष्टा स्थान आता है कि यह शेश्ट्र स्थान है नँग में पिटा का भी मकार शेश्ट्र स्थान से हम देखते हैं। हम जातक के पैस वह सब हम नवढशा से देखते हैं। उनका द्शम भाव उनका कार्यास्ता यहां के ओ Similarly जा 타क काम कर सकता है यह किन से काम कर वा ले सकता है left से आaking है weiß इस अक्राव्य क्या उसका सकum में Ohhh refresh हमारे भृत्य देखें जैसे भृत्य कहा जाता है यह तो से यह हमारे खुद के क्य odorals ? हमारा ही एक प्रकारस एंग्रिज़ में हमसे मुते हैं हमारे अंग्स्टेंशन है जिससे हम काम करवाते हैं कि सकंद से संबंद है तीसरा भाव हमने देखा है यह जो शष्ठ है यह हमारे कर्मक्षेत्र में हमारे से जो निचली लेवल के निचले स्तर के जो काम करने वाले हैं वो भी शष्ठ भाव से हम नोकरी भी यहां से देखते हैं हमारे नौकरी के स्थान में जहां हम कर्म करते हैं, वहाँ के स्थान के जो नौकर है हम शashtra से देखते हैं. या आपका समझो कोई व्यासा है, वहाँ भी काम करने वाले जो कर्माचारिये उनको भी शashtra भाव से देखा जाता है. इसे कभी न भूले क्योंकि ये महनत का भाव शेष्ठाभा प्रिश्ठा भाव शेष्ठा भाव केवल रोग और शत्रोत को यह नहीं है परिश्ठा भाव Smut मुद ते परक्रम करता है हमारा क किर्मचारी एक परियाल अन्य yak शली को भी शर्ष्टा का है कि तो करहती थी का रोकर विजह से रहका बीमें ज्यादा यान ने ट्रॉब कर के बारे में जब हम संभाशन करेंगे तो इसके बारे में शायद हम जादा बोलेंगे पर तु यह समझीए कि ऐसा नहीं कि कुछ कुछ चीजे हैं ज़ि हमें ऐसा समझते है कि कोई अभगात हो गया अब अभगात दो प्रकार के हो सकते हैं जब मंगल का शर्ष्ट से संबंद आएगा खासकर दुर्ष्टी संबंद आएगा हो सकता है कि वहां बैठा भी होगा क्योंकि मंगल दोनों प्रकार से अक्ष्टी पहुचा सकता है भाव को तो आपको अभगात दी होगा न तो अभगात ऐसा नहीं होगा कि अकस्मात हो गया आप कहीं गाड़ी लेके खड़ से बहुत गड़बर में चलने लगे पाव को ठोकर लग गए यह अभगात तो हुआ पर इसमें आपके अभी स्वयोग है यह अचानक हुआ नहीं कि किसी ने तो भी पच्छर फेका आप महां से बुदर रहे थे आपके सर पे लिला आपको कोई संबंद नहीं है नहीं नहीं आपको भूली बार्दी यह अश्टम भाव से नहीं है कि इसे ख्याल में रहे है या समझो शनी वहां बैठाया तो श्वास लेने में तकलिफ हो सकते प्राण का अधिकार शनी का है इसका मतलब यह हो सकता है कि किसी विशिष्ट बातावर में जाने के बात में आपका दम घुचता होगा जिसे अलर्जी कहते हैं या दूशित जगे गए आपको और कुई तकलिफ होई जिसके बारे मैं आगे बोलूगा आपने को पानी ऐसा पिलिया कि जो साफ नहीं था औ आपको दस्त लग गई यह सब शर्ष्ट बाद से आपको मालूम था वो पानी ठीक ने फिर भी आपने पिलिया कि यह उसमें रहेगा हाँ यह सही है कि उसके वज़े से रोग हुआ उसके वज़े से आपको तकलिफ ही परंतु इसमें आपका भी सायोग था हम उसको बोलते ह क्या काया काया कॉंट्रिबूटरी निगलिजन्स आपका भी था है आपने भी कुछ जगे जानने दिया है ना गड़ा था आप पीछे देख रहे थे गड़े में आपकी गड़ी दिर गई या आप दिर गए तो यह शर्ष्ट भाव इसका प्रतित है शत्रु भी अचानक न दूलन न रख पाया है और किसी चीज के पीछे पढ़ गया अब इतने गया कि आपको पुछ रोग हो गया है वह फिर शर्ष्ट भाव से आएगा है ना इसे इसे समझ नहीं की कोशिश कीजिए नहीं तो शर्ष्ट भाव रश्ट भाव दोनों को भी हम देखते हैं शर्ष् फपूल गया कि तो इसमें हम भी हमारे शर्ष्ट है सकते हैं खासकर जब लगने स्थ चर्ष्ट में बैठेगा तो आपको ख्याल में आगा कि जा तक को कही जाना ने कि नवब्भाव है कि नवब्भाव यह लगन से नवब्भाव हमारा जो करता हुए उसका भाव है कर्म के ख्षित्र का नवब्भाव शष्ठ होने से आप कर्म भाव करता है है हमने हमारे पूरी शक्ति से काम कर तो भी हम शेष्ट भाव से देखते हैं इसलिए मैं बोलता हूं कि नवकरी है है हमारा जो मेहनत है लगाने यह भी शर्ष्ट भाव से देखना उसे केवल बुरा भाव मत समझी कभी-कभी वो दशाओं के बाइने में होता है कि लोग ऐसा समझते शर्ष्टेश की दशा हरो वक्त खराब रहती है वह खराब नहीं रही हो शायद आपके नवकरी लगने का संभाना ह होगे तो शायद शर्ष्टेश की दशा भी कहीं रहेंगी यह में शर्ष्टरी दशा तक जब पहुंचेंगे आपके प्रत्सान जाएक तो यह शर्ष्टा भाव है यह अश्टम भाव का गयार्वा भाव है है ना तो यह भावाद भाव क्रिसिमल बड़ा मज़दार रहता है यह जो तत्व है भावाव का यह बहुत ही मज़दार एक ही भाव से हम अनेक प्रकार देख सकते हैं है ना तो यह जो बारा भाव है करीमन 144 भाव में बदल जाते हैं जब हम थोड़ा सा हमारे बुद्धी का प्रयोग करें और कौन से बहुत से यह कितना भाव किस नंबर का भावात है किस कर्माग कर का यह देखे अर लगन से कौन सा भाव क्या दिखाता है कि इसे हम एक बार समझ ले तो इस लिए पहले 12 भाव समझने के बात में फिर भावान भाव हम लगा सकते हैं है ना तो उसमें हमें जो तिशे में एक आधर राशी चक्र को विश्लेशन क करने में आसानी हो जाती है अग यह भावा भाव में जो मुख्य भाव है उससे वह बहुत बदलेगा क्या नहीं पर उसमें भी कुछ शमता होगी उस मूल भाव के परिणाम देरेगी इसे कभी न भूलिए आपके जो अभीप्रा है वो भी मुझे नहीं पूरा किया है जहां तक कि मैं कर आइसा तो अब उस पर 200-400 संभशन भी ले सकते हैं पर वहां हम नहीं जाएंगे मैं आपका जो सही हम है मुझे सुन नहीं का उसे वह तक नहीं ले जाओंगा कि तूट जाए और इसलिए मित्रों अब मैं आपसे बिदा लेता हूं और आपका अस्निह कायम रखें आपके जो अभी प्रा है वो भी मुझे बताईए का मैं कोशिश करूंगा कि उसे देवना आपकी में अंग्रेजी में लिखूंगा तो उसके लिए मुझे शमा कीजिए मैं थोड़ा अब नया सिखने का टाइम वक्त नहीं है तो कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि मेरी आवाज क्षीना आ रही है वो होता क्या है कि मैं वो वीडियो एडिटर में जाके जब इसको ठीक टाक करने की कोशिश करता हूं तो मैं भूल जाता हूं कि इसका आवाज बढ़ा देना चाहिए उसमें कुछ है ऐसी क्या बहुत है उसको एक पद्दती से किया तो शायद आवाज तो बढ़ा सकता हू तो मैं कोशिश करता हूं कभी कभी भूल भी जाता हूं मेरे उमर को आप माफ करेंगे इसका विश्वास है और यदि आवाज कब जो लगती होगी तो पावर स्पिकर लगा देल जी यदि आप कॉम्पिटर पे देख रहे होंगी या लैप्टॉप पे देख रहे होंगे औ मेरा आवाज भी कभी कम जादा होता है उमर के हिसाब से तो यदि आवाज कम होगा तो मुझे एक शामा करेंगे शुमरे खरी